आज मंडे नाइट रो में हुआ बोबी लैसली और ओमास के बीज एक स्टील केज मैच मैच से पहले ओमास के चम्चो ने बोबी लैसली को पीटने की कोचिस करी और खुद ओमास भी रिंग छोड़ करा गए और बोबी लैसली को पीटने लगे पर उनका ये प्लैन बिल्कुल बेकार हो गया क्योंकि बोबी लैसली किसी से नहीं पिटे और रेफरी ने मैच को इस्टार्ट करा दिया मैच के दोरान ओमास बोबी लैसली पर हावी पड़ते होगे नजराए बोबी लैसली बार-बार Omas को पीटने की कोशिस कर रहे थे पर ऐसा वो नहीं कर पाए क्योंकि Omas की ताकत बोबी लैसली से कुछ ज़ादा ही है पर मैच उस वक्त पलट गया जब Omas ने बोबी लैसली को अपने कंदे पर उठा लिया और स्टील केज के उपर फैक दिया और स्टील केज टूट गया और बोबी लैसली उस टूटे हुए स्टील केज से नीचे उतर गए और इस वज़े से बोबी लैसली मैच को जीत गए जी हाँ बोबी लैसली जीत गए हैं क्योंकि बोबी लैसली का पैर स्टील केज से बाहर सबसे पहले आया था WWE की हर ख़बर के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूले